नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे NIFTY की। सबसे पहले ELLIOTTWAVE क्या होता है वो जान लीजिए। बहुत ही आसान भाषा में ELLIOTTWAVE में पाँच वेव होते हैं, उसी की हम लोग स्टडी करते हैं। सिंपल जो पाँच वेव जो होता है, पहला तीन वेव ऊपर की तरफ होता है और दूसरा दो वेव नीचे की तरफ होता है। ऐसा वेव देखने जैसा ऐसा दिखेगा आपको। तो पहला जो दो वेव है, तीन वेव है, यहाँ ये आपका स्टार्टिंग पॉइंट अगर यहाँ से है तो पहला जो वेव अप मूव है उसको वन बोलेंगे, दूसरा जो डाउन मूव है सेकेंड वेव है, तीसरा जो ऊपर की तरफ है थर्ड वेव बोलेंगे, चौथा जो डाउन मूव है फोर्थ वेव बोलेंगे, अंतिम में जो वेव गया वो फिफ्थ वेव बोलेंगे। ठीक है, उसके बाद एक करेक्शन आता है ए बी सी करके, ए बी और सी। तो यहाँ पे ए बी और सी। उसके बाद फिर से अगर अपट्रेंड में है तो वापस पुनः NIFTY अपट्रेंड में ये जाएगी, NIFTY या कोई भी शेयर है उसी प्रकार जैसे जैसे जाएगी जैसे ये वाला मूव गया है। तो फिर से वन बनेगा, फिर टू बनेगा, फिर थ्री बनेगा, फिर फोर बनेगा, फिर फाइव बनेगा। ओके, इस तरह से निरंतर ये जाता है ऊपर की तरफ और पूरी साइकिल में 144 वेव होते हैं, 144 वेव इस तरह के। हर एक वेव में आपका वन में पाँच वेव होते हैं, सेकंड में तीन वेव होते हैं, ए बी सी करके तीन वेव होंगे, इसमें भी पाँच वेव होंगे थर्ड वेव में, फोर्थ में भी तीन वेव होंगे, इसमें भी पाँच वेव होंगे। ठीक है, इस हिसाब से पाँच तीन आठ, पाँच तेरह, तेरह और तीन सोलह, सोलह पाँच इक्कीस, पूरा एक से लेकर जीरो से लेके यहाँ तक टोटल इक्कीस मूव होते हैं। ठीक है, अगर ये इसको हम कंसीडर करें तो आपका यहाँ से लेके पूरा एक दो तीन चार और पाँच, ये पूरा टोटल आपका मूव होगा, वेव वन कहलाएगा। ठीक है, तो वेव वन के अंदर आपका कितना वेव हुए, ट्वेंटी वन वेव हुए। उसी प्रकार एक से पाँच वेव तक अगर जाना है इसको तो टोटल आपका हंड्रेड फोर्टी फोर मूव में आएगा। क्लियर? इसी, इसी का स्टडी ELLIOTTWAVE में होता है। और एक कब इसके ऊपर डिपेंड करता है प्राइस कब इसके ऊपर जाएगा, कब वहाँ से लुटकेगा, हम लोग स्टडी करते हैं। तो दोस्तों ये NIFTY का चार्ट है उदाहरण के तौर पे, ये NIFTY का चार्ट है आपका, ये ट्रेडिंग वेब में आपका दिया हुआ है 1991 से। ओके, तो इसका हम पूरा स्टडी करेंगे अब तक इस चार्ट का। तो अगर इसका हम यहाँ पे हम वेब थ्योरी के अनुसार करें तो आपका ये वन है, ये टू है, थ्री है, फोर है। ओके, अगर first wave, second wave, third wave ऐसा करें तो सॉरी यहाँ पे होगा फिफ्थ वेव, यहाँ पे होगा फोर्थ वेव, यहाँ पे लंबा सा गया है। तो वन टू थ्री फोर fifth. तो ये आपका जो है कोविड 2007 का अप ट्रेंड है और ये 2008 का डाउन ट्रेंड है। ओके, तब यहाँ से लेके यहाँ तक जो वेव किया है इसको हम वेव वन रखेंगे और ये जो क्रैश आया 2008 में टू रखेंगे और अभी जो तीन चल रहा है, ठीक है, कहीं ऊपर जाके तीन बनेगा और फिर चार आएगा और फिर पाँच जाएगा। इसको मैं चेंज कर देता हूँ प्राइमरी ट्रेंड में तो क्लियर हो जाएगा। तो यहाँ से आपको पता चल गया कि 1991 से आपका 2008 ये पहला डिग्री का था वेव वन, 2007 का जो आठ का जो फॉल है सेकेंड वेव हुआ। अब ये थर्ड वेव चल रहा है। अब थर्ड के अंदर भी पांच वेव होते हैं, एक दो तीन चार पाँच, क्लियर। तो इसके अनुसार यहाँ से हम फिर से अगर हम करें वन टू थ्री फोर फाइव, यहाँ पे थर्ड का वन होता है, थर्ड का टू आता है और फिर थ्री फोर फाइव पेंडिंग है। इसको मैं चेंज कर देता हूँ, इंटरमीडिएट माइनर में कर देता हूँ फिलहाल। इसको इंटरमीडिएट भी करना ठीक रहेगा, वैसे आपको समझाने के लिए कर देता हूँ। वन टू, अब ये थर्ड का वन कोविड क्रैश का है, ये जो फॉल आया ये वेव टू है। अब थर्ड वेव चल रहा है, ये कंप्लीट होगा यहाँ पे, कहीं भी कंप्लीट होगा तीस हज़ार या पैंतीस हज़ार के बत्तीस हज़ार के आसपास। फिर फोर्थ वेव आएगा, फिर फिफ्थ वेव आएगा, तो ये थर्ड वेव यहाँ कंप्लीट होगा। फिर फोर्थ वेव आएगा यहाँ पे और फिर फिफ्थ वेव की शुरुआत होगी, ये कहीं ऊपर जाएगा, ठीक है। तो इस तरह से अब ये ट्रेड लाइन अप ट्रेंड चल रहा है। आपको समझ में आ गया कि NIFTY मार्केट, हमारा जो NIFTY है फिफ्टी, ये कहाँ तक जा सकता है। तो एक अनुमान में बता रहा हूँ, नॉट एग्जैक्ट फिगर. तो जो जो मैं पहले भी जो जो मैंने चार पाँच साल या सात साल से आप मुझे देख रहे हैं, जो भी एक्यूरेसी, जो भी मैं बता रहा हूँ लेवल, वो उसी हिसाब से चल रहा है जो मैं पहले ही वीडियो में पब्लिश कर चुका हूँ, उस हिसाब से आप चल रहा है मार्केट। तो फ़िलहाल <clears throat> अभी हम लोग बिगर थर्ड वेव में है, इस इस थर्ड का थर्ड वेव में है और ये थर्ड वेव कहाँ तक जा सकती है, मिनिमम इस ट्रेड लाइन के ऊपर भी जा सकता है, जो यहाँ पे आ रहा है आपका चालीस हज़ार बयालीस हज़ार के आसपास। अभी हम लोग कहाँ पे है, पच्चीस हज़ार दो सौ, पच्चीस हज़ार तीन सौ के आसपास है। ओके, तो इसके अंदर भी, इस थर्ड वेव के अंदर भी पांच वेव होंगे। क्लियर, जैसे यहाँ से लेके यहाँ तक पांच वेव हुआ, उसी प्रकार ये थर्ड वेव के अंदर भी पांच वेव है। अब मैं यहाँ से लेके यहाँ तक इसको मैं डेली टाइम फ्रेम में जाता हूँ, उससे आपको क्लियर हो जाएगा कि हम लोग कहाँ पे हैं। अब यहाँ से लेके यहाँ तक अपने को काउंट करना है। अब ये कोविड का फॉल यहाँ पे आया ट्रेड लाइन, अब इसको मैं ऊपर कर देता हूँ वार फर्स्ट वेव। अब यहाँ से हम काउंट करें तो हमारा इसके अंदर भी पांच वेव होंगे। अब यहाँ से लेके आपका सीधा ये वन हो गया, ये टू हो गया, अब थर्ड चल रहा है, ठीक है, फिर फोर्थ आएगा और फिर फिफ्थ आएगा, समझ गए। अब इसको मैं छोटा कर देता हूँ या कोई दूसरा कलर दे देता हूँ, समझने में आसानी हो। तो ये आपका येलो वन हुआ, येलो टू हो गया और ये येलो थ्री चल रहा है। ओके, और फोर होगा, फाइव होगा, फाइव कंप्लीट होने के बाद ये वाइट थ्री कंप्लीट होगा, फिर वाइट फोर आएगा और फिर वाइट फाइव आएगा, तब जाके आपका मेन थर्ड वेव कंप्लीट होगा। तभी लंबी दूरी तय करनी है निफ्टी को। अब यहाँ पे आप देखिए, जो लोग बोलते हैं क्रैश आएगा मार्केट, आ सकता है क्रैश, ज़्यादा नहीं, हज़ार दो पॉइंट दो हज़ार मैक्सिमम तीन चार हज़ार, उससे ज़्यादा क्रैश नहीं आएगा, ठीक है। अब ये कोविड जैसा उस कोविड जैसा क्रैश इतना बड़ा फिलहाल अभी टाइम है लगेगा, इतनी जल्दी नहीं आने वाला। तभी ये सेकेंड वेव कंप्लीट यहाँ पे हुआ है। ओके, इसकी मैं डिटेल अगर आप रेगुलर मेंबर्स हैं यूट्यूब में हमारे हमारे वॉच करते हैं तो आपको पता होगा कि मैंने यहाँ पे बताया था ये सेकेंड वेव कंप्लीट हो गया और निफ्टी अप ट्रेंड थर्ड में एंटर कर चुका है। ओके, अभी भी वीडियो पड़ा है, आप चेक कर सकते हो, ठीक है। अगर हम यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन ट्रेड लाइन करें, ठीक है, कहीं भी रख दे इसको, और यहाँ से लेके फिर एक ट्रेड लाइन ड्रॉ करता हूँ इस एंगल पे, इसको मैं चेंज कर देता हूँ आ, से वाइट, इसको भी चेंज कर देता हूँ से वाइट, क्लियर। अब ये ट्रेंड लाइन आपका बन गया। अब इसके अंदर आप देख सकते हो कि इसके अंदर फिर आपका वन है, टू है, फिर third, two, three, four, five. अब इसके अंदर भी पांच वेव होंगे, इस थर्ड के अंदर भी पांच वेव होनी चाहिए। ओके, तो यहाँ पे आपका वन हुआ, ये टू हुआ, ठीक है। अब one two three four five, ये थर्ड यहाँ पे कंप्लीट होगा, फिर फोर्थ आएगा, फिफ्थ यहाँ पे बनेगा। इसको मैं चेंज कर देता हूँ मिनट में, तो इससे आसानी होगा आपको समझने में। आप यहाँ देख सकते हो कितना सिंपल ELLIOTTWAVE समझना, ठीक है। अब ये थर्ड जो अभी जो रैली चल रहा है, इस थर्ड का रैली चल रहा है। अब ये कंप्लीट होने के बाद हल्का सा करेक्शन आएगा और फिर फिफ्थ वेव में ऊपर जाएगा, ठीक है, ये थर्ड कंप्लीट करने के लिए। फिर फोर्थ का रैली ये कंप्लीट होने के बाद फिर फोर्थ का करेक्शन यहाँ पे आएगा और फिर फिफ्थ वेव ऊपर जाएगा, ऊपर भी जा सकता है कहीं भी, ये थर्ड कंप्लीट होगा। ओके, फिर फोर्थ करेक्शन आएगा और फिर और ऊपर जाएगा, समझ गए। तो अभी तक ये यहाँ तक चल रहा है। अब इसको इसके अंदर हम देख सकते हैं कि वन एंड टू बन चुका है, ठीक है। अब इस थर्ड का भी ब्रेकअप होगा आपका वन टू थ्री फोर और फाइव। तो इसके लिए हम लोग आवरली चार्ट में जाएंगे। अब इस आवरली चार्ट में आप देख सकते हो यहाँ पे यहाँ पे अपना सेकेंड वेव कंप्लीट हुआ था। ये था आपका, आ, मार्च 2023, वहाँ से बुल मैक, बुल मार्केट ये अभी शुरू हुआ है थर्ड का। ओके, अब इसके अंदर भी आपका पांच वेव होना चाहिए। यहाँ से आप कर सकते हो, ये आपका वन हुआ, ए बी सी करके टू आया और ये आपका थ्री हुआ। ये इलेक्शन का जो रिजल्ट है ये फोर्थ आएगा और अभी फिफ्थ चल रहा है। ओके, इसको मैं मैक्रो में कर देता हूँ, समझने में आसानी होगी। अब देखिए वन, ये टू, थ्री, फोर और फिफ्थ चल रहा है। और फिफ्थ के अंदर भी पांच वेव होंगे, होनी चाहिए। ओके, अब उसके अंदर फ-, पांच वेव अगर होनी चाहिए तो क्या हो सकता है। अब इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ, अगर पांच वेव होना है तो, तो यहाँ पे ये आपका वन है, ये आपका टू है। ओके, ये आपका हो सकता है थ्री यहाँ पे कर दूँ, one two three four five three, ये फोर और फिफ्थ रनिंग है। क्लियर, इसको मैं कलर चेंज कर देता हूँ। हाँ, ब्लू कर देता हूँ, ठीक है। अब इसके अंदर एक पांचवा में पाँच वेव में भी पाँच वेव होनी चाहिए, ठीक है। अब इसको यहाँ पे कंप्लीट अगर फोर्थ हो गया है तो अब इसके अंदर भी पाँच वेव होना चाहिए। तो आप इसको ऐसे कर सकते हैं वन टू, अब अभी थर्ड चल रहा है या थर्ड कंप्लीट हुआ है पता नहीं, फिर थर्ड फोर्थ फिफ्थ, तो फिफ्थ को ऊपर कर दें। इसको मैं चेंज कर देता हूँ कलर, जो समझने में आसानी हो, ग्रीन कर देता हूँ। अब इसके अंदर उसको मैं रीसेट करूँ, अब यहाँ देखिए आसानी से समझ में आ जाएगा आपको। ये आपका वन, ये आपका टू, ठीक है, और ये आपका थर्ड चल रहा है। ये वाला थर्ड अभी फ़िलहाल ख़त्म होने को आया आएगा पच्चीस हज़ार चार सौ, जो मैं आपको फिगर बचा बताया हूँ पहले भी, एक महीना से बता रहा हूँ, पच्चीस हज़ार तीन सौ से चार सौ, ओके। उसके बाद हल्का सा एक गिरावट आएगा फोर्थ, और फिर फिफ्थ ऊपर जाएगा, तब ये, ये वाला फिफ्थ कंप्लीट होगा, ठीक है। फिफ्थ कितना ऊपर जाएगा वो छब्बीस हज़ार के आसपास तो जाना चाहिए, ठीक है। फिलहाल अभी मौजूदा हम लोग इस ट्रेंड में है, इस इस लेवल को कंप्लीट करने में, ओके। अब इसके अंदर भी पांच वेव होनी चाहिए, वन, ठीक है, उसको वन कर दूँ, टू कर दूँ, थ्री, फोर और फिफ्थ, ओके। इसको आप ऐसे कर सकते हैं वन टू थ्री फोर और फिफ्थ। अब फिफ्थ में भी पांच वेव होनी चाहिए। अब इसको मैं और डिटेल में जाऊं तो यहाँ से जो गैप ओपनिंग हुआ, हो सकता है वन हो या टू हो, ठीक है। One two three four five, third अभी चल रहा है, फोर्थ आएगा, फिफ्थ होगा, तब जाके फिफ्थ बनेगा, ओके। तो एग्जैक्ट अभी कहानी क्या है यहाँ पे है। इसको मैं कलर चेंज कर दूँ समझ में आ जाएगा, ये लीजिए, ठीक है। तो अभी आपको समझ में आ गया क्लियर कट पिक्चर, कोई डाउट नहीं होनी चाहिए इसमें, ठीक है। तो ये रहा NIFTY का अपडेट आज के लिए, इकतीस अगस्त, तीस अगस्त का डेट है 2024। सितंबर में क्या हो सकता है, अगर इसको ऊपर जाना है तो क्या होगा, गैप ओपनिंग होगा, ओके। इसके अंदर पांच वेव बन, बनाना है, तो सिंपल आप इसको पांच वेव फ्री कर सकते हैं। यहाँ से वन, ओके, यहाँ पे A B C two, one two three four five, या तो ये फाइव वेव यहाँ आसपास कंप्लीट होना होना चाहिए, फिर फोर आएगा, फिर फाइव आएगा। इसको मैं सब मैक्रो कर दूँ, अब समझ में आएगा। ये वन टू, ठीक है, ये थ्री फोर फाइव।
तो गैप ओपनिंग होगा मंडे को, श्योर है। पच्चीस हज़ार तीन सौ बीस या पच्चीस हज़ार तीन सौ साठ के आसपास, फिर यहाँ से एक फॉल आएगा और फिर ऊपर तरफ़ जाएगा जो पच्चीस हज़ार चार सौ, पाँच सौ जो भी लेवल है उसको टच करके ये थर्ड वेव बनाएगा, या ये सीधा छब्बीस, पच्चीस हज़ार पाँच सौ या सात सौ भी जा सकता है। देखेंगे क्या होगा, उस हिसाब से हम अपडेट करेंगे। तो आशा करता हूँ कि वीडियो अच्छा लगा हो आपको। ELLIOTTWAVE में जो झंझट या तकलीफ़ कॉम्प्लेक्स लग रहा है सभी को, वो मैं दूर करने की दूर कर सका हूँ। और अगर दूर कर सका हूँ तो काइंडली कमेंट करें इस यूट्यूब कमेंट में कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा। और NIFTY का जो पूरा 1991 से लेकर अभी तक का जो चाल है मैं आपको अच्छी तरह से समझा पाया, और NIFTY अभी कौन सा पोजीशन में है वो समझा पाया, और NIFTY कहाँ तक जा सकता है मार्केट वो समझा पाया। और thank you for watching it. Pandit invest Telegram channel join करना मत भूलिएगा, और यूट्यूब चैनल PANDIT INVEST अगर फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, और ताकि आपको बेल नोटिफिकेशन ईमेल में मिल जाए। Thank you watching it.